Hello everyone, welcome to my channel spur study. स्वागत है दोस्तों आप सबका आज के नए वोकैब सेशन में। और दोस्तों आज फिर से मैं आपके लिए पांच वोकैब लाई हूँ, वो भी द हिंदू एडिटोरियल से। दोस्तों जैसा कि आपको पता है द हिंदू एडिटोरियल रीड करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अब भविष्य में अपनी इंग्लिश इम्प्रूव करना चाहते हैं, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए अपीयर हो रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ सब्जेक्ट है, तो it is very important that you should focus on improving your English and try to score more and more marks. Okay, so for this you have to focus on English as a language and you have to read editorial, you have to learn daily vocab so that you can memorize it easily. Friends, अगर आप एग्ज़ाम से जस्ट पहले कुछ भी याद करने की कोशिश करेंगे तो वो आपको रिटेन नहीं हो पाएगा, इसलिए बेहतर है कि आप अभी से ही रोज़ पाँच से छः शब्द या फिर दस याद किया करिए और ये आपकी डेली प्रैक्टिस बन जाएगी और आपका जो इंग्लिश है वो भी बहुत जल्दी इम्प्रूव हो जाएगा, क्योंकि वोकैब याद करने से आपको चीज़ें समझ आने लगती हैं। जब आप रीड करते हैं तो आपको उसका मीनिंग समझ आने लगता है और रीडिंग हैबिट से आपको फाइंडिंग द एरर जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें बहुत हेल्प मिलती है। सो, दोस्तों without wasting time let's get started. और आज का पहला वोकैब है वो है रैवनस। सो दोस्तों आप इमेज देखिए, जो लड़की है वो कितनी ही ज़्यादा भूख लगी है उसे कि वो एक ही बार में सारा बर्गर खाना चाहती है। सो, दोस्तों आपको भी तो बहुत बार भूख लगती होगी, तो उस जो आप मोस्टली क्या I think sixty to seventy percent लोग हैं जो जब बहुत भूख लगती है तो वो ये बोलते हैं कि I am very hungry, I am feeling hungry या I am very hungry, but आप उसकी जगह बोल सकते हैं रैवनस। या आज के द हिंदू एडिटोरियल में दिया हुआ था, तो आप समझ सकते हैं कि ये वर्ड कितना इम्पॉर्टेंट है। अगर आपको रेवनस वर्ड दिया हुआ है आपके किसी भी क्वेश्चन में और आपको नहीं पता है तो आप बिल्कुल भी उसे टिक नहीं कर पाएंगे और समझ नहीं पाएंगे। सो, दोस्तों इसीलिए आज आपको पता चल गया होगा कि जब आप आपको बहुत भूख लगी है तो आप उसको I am feeling ravenous या I am ravenous use कर सकते हैं। उसमें आप I am very ravenous use मत करिएगा, क्योंकि ऑलरेडी रेवनस का मतलब होता है वेरी हंग्री। सो, दोस्तों अगर आपको इसका एग्जाम्पल सेंटेंस लेना है तो आप क्या कहेंगे? Seeing golgappe in food vlog made me ravenous, या फिर seeing lots of fruits, no no fruits को देख के nobody feel ravenous, I can understand और you also can relate it, but seeing fast food like pizza and burger most of the people feel ravenous. Okay, यानी पिज़्ज़ा बर्गर देखते ही अचानक से एकदम बहुत तेज़ भूख लग जाती है। सो, दोस्तों एक वर्ड के लिए मैंने आपको इतने सारे सेंटेंस बताए और आप I hope कि आपको रेवनस याद हो गया होगा। और अगर आप आ, आपको अभी भूख लगी है, आपको रेवनस फील हो रहा है तो आप जाइए अपने लिए बनाइए कुछ शानदार।
सो, दोस्तों बढ़ते हैं हमारे सेकेंड वोकैब की तरफ विच इज़ पाउंड आपने कई बार सुना होगा पाउंड एज अ करेंसी हाँ ब्रिटेन की करेंसी है पाउंड तो आप लेकिन क्या आपको पता है कि पाउंड का मतलब होता है टू स्ट्राइक हार्ड यानी किसी को अगर बहुत तेज़ी से आप धक्का दे रहे हैं तो आप उसे कह सकते हैं पाउंड एज अ पाउंड यानी शी पाउंडेड हर या द इमेज में आप देख सकते हैं the boy pounded the man in red shirt जो भी रेड शर्ट में है उसको ब्लैक शर्ट वाले बॉय ने पाउंडेड किया हुआ है, यानी उसे बहुत तेज़ी से धक्का दिया है। सो बेसिकली आप पाउंडेड का यूज़ कर सकते हैं किसी को धक्का देना या मारना, जो स्पेशली बॉक्सिंग कराटे जैसे गेम में आप यूज़ करते हैं पाउंडिंग या पाउंडेड तो आपको आज पता चल गया होगा कि पाउंड तो करेंसी होती भी है, साथ में पाउंड जो है वो किसी को स्ट्राइक हार्ड अगर आप किसी को धक्का दे यूजुअली रिपीटली का मतलब होता है आप लगातार, जैसे बॉक्सिंग में आप लगातार पाउंड करते हैं, लगातार तो उसकी, उस सेंस में आप पाउंड का यूज़ कर सकते हैं। इसका एग्जाम्पल सेंटेंस जो मैंने लिया है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जैसे she pounded on the door with her fist उसने अपने मुट्ठी से दरवाजे पे लगातार बजाया, ऐसे धड़ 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 मारते हैं ना दरवाजे पे। कई सारे लोग गुस्से में मारते हैं, कई किसी को बहुत अर्जेंटली अंदर घुसना होता है, कोई अंदर से खोल नहीं रहा है तो भी they continuously pound on the door okay तो जो पाउंडिंग है वो आप समझ गए पाउंडेड पाउंडिंग के ज़ोर से लगातार धक्का मारना या बजाना दरवाजे पे, खिड़कियों पे। कई लोग गुस्से में करते हैं, कोई लोग as a situation emergency situation होती है तो भी करते हैं। सो, दोस्तों आई होप कि आपको पाउंडेड वर्ड याद हो गया। एज अ इस करेंसी के अलावा पाउंड का मतलब होता है तड़ातड़ मारना। एक हिंदी में अगर आप देखें तो तड़ातड़ मारना या तो धक्का मार देना तो दरवाजे पे मारना। बढ़ते हैं दोस्तों हमारे थर्ड वोकैब की तरफ विच इज़ वाव तो दोस्तों वाव तो आपको पता ही होगा जैसे क्रिश्चियन मैरिज में या फिर हमारे एज we can't say कि Christian marriage but we also can say कि हमारे हिंदू मैरिज में भी तो आ, सात कस्में खाते हैं सात जन्मों के वादे वो वाव होते हैं। जो मैरिज में आप लेते हैं कि आप आ, साथ जीने मरने की कस्में वाव लेते हैं okay couples generally vow for each other that we will live together we will die together इसी तरह से जो वाव का मतलब होता है प्रतिज्ञा करना, कसम खाना, इसका एग्जाम्पल सेंटेंस है we vowed never to discuss the subject again हमने कसम खाई कि हम इस टॉपिक पे दोबारा कभी बात नहीं करेंगे। जनरली जो वाव का ज़्यादा यूज़ जो होता है वो शादी जैसे फंक्शंस में ही ज़्यादा होता है ओके दोस्तों? तो बढ़ते हैं दोस्तों हमारे नेक्स्ट वोकैब की तरफ विच इज़ प्रोटशे तो दोस्तों अगर आपने मेरे लास्ट सेशन देखे होंगे और आप कॉन्टीन्यूसली मेरे सेशन से वोकैब याद या रिवाइज़ कर रहे होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये जो वर्ड है ये लास्ट टाइम भी हिंदू एडिटोरियल में आया था। I think this word is very important क्योंकि ये कंटिन्यूसली आता जा रहा है। सो प्रोटेशे जो है, आप इसको प्रोटीज या प्रोटेजे नहीं प्रोनाउंसिएट करिएगा, इसे प्रोटेशे कह सकते हैं, इसे बोलना होगा आपको। सो, दोस्तों जो छोटे बच्चे होते हैं ना आजकल husband and wife mostly working है तो अपने घर पे मतलब कोविड के टाइम से पहले की बातें कर रही हूँ अभी तो सबको ही घर पे ही है। सो पहले जब वो कहीं जाते हैं तो वो घर पे किसी गाइडेड बड़े पर्सन को रख के जाते हैं जो कि उनके बच्चों की देखभाल करे। तो उसमें जो प्रोटेशे है वो वो इंसान नहीं है जो देखभाल कर रहा है, बल्कि वो बच्चा है, वो बच्चा जो है वो है प्रोटेशे। तो दोस्तों इसका जो एग्जाम्पल सेंटेंस है वो ये है कि a young person who is helped और ट्रेंड, और इसका अगर आपको सेंट इसका तो मीनिंग ये हो गया कि a young person who is helped और ट्रेंड, जो छोटा इंसान जिसकी हेल्प की जा रही है, उसको ट्रेनिंग दी जा रही है। लेकिन अगर आप इसका सेंटेंस बनाना होगा तो आप क्या बनाएंगे? The he nurtured the career of all his protege. उसने अपने uh, सारे प्रोटेशे के करियर को नर्चर किया, संवारा। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों हमारे आज के लास्ट वोकैब की तरफ, which is gripe. To suffer griping pains, मतलब स्क्रीम, ग्रम्बल। जैसे आप देख सकते हैं इमेज देखिए दोस्तों, कई बार जो है वोकैब हमें इमेज के थ्रू भी याद करने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि इमेज से हमें वोकैब बहुत जल्दी याद हो जाते हैं। तो ग्राइप का जो बेसिकली मतलब होता है सफरिंग, पेन, और या फिर इसका एक और मतलब होता है कंप्लेनिंग अबाउट समथिंग। जैसे किसी भी चीज़ के बारे में कंप्लेन करना, जैसे आ, हम बोलते हैं ना कि I have to complain to teacher about you, तो आप उसे कह सकते हैं I will gripe about you to class teacher. So उसकी जगह जैसे जैसे अगर मुझे आप सभी के लिए अगर कोई सेंटेंस लेना है तो मैं क्या लूँगी? My only gripe with you all that you do not support और शेयर my session और माई चैनल। तो ये मेरा कंप्लेन है, शिकायत है आप सबसे। My only gripe with you all is that you do not support और शेयर my channel. सो दोस्तों इसी बात पे आपको मेरे चैनल को करना है शेयर, लाइक और सब्सक्राइब। और आपको आज का सेशन कैसा लगा, आपको पांच वर्ड याद करके कैसा लगा ये ज़रूर बताएं। Thanks for watching and don't forget to press the hit hit the like button. Okay, thanks for watching.